नमस्कार दोस्तों घरेलू खबर चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट में जै माता दी जरूर लिखें दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को बताएंगे 21 जुन 2020 सुरी गरहन के बा पहला सुरी गरहन जो 21 जुन को लगने जा रहा है उसका समय क्या होगा यह सुरी गरहन भारत में कब से कब तक रहेगा और कब समाप्त होगा 21 जुन 2020 सुरी गरहन का सूतक काल कब से लगेगा खासकर गर्वती महिलाओं को इस भयंकर सुरी गरहन 21 जुन 2020 से बच के रहना और इसका सूतक भी मानने होगा तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको 21 जुन 2020 सूरी गरहन से बचने के उपाय बता देती हूं सूरी गरहन के दौरान गर्वती महिला को क्या-क्या साफधानिया बरतनी चाहिए इन दिनों में लगने वाले गरहन के दौरान के दौरान के बचने के लिए खास साफधानिया बरतनी पड़ती है क्योंकि गरहन के समय दूसित किर्नों का परभौ गर्वती महिला के साथ-साथ उनके गर्व में पल रहे सीशू पर पड़ता है तो चलिए जानते हैं साफधानियों के बारे में द्रोस्तो गरहन लगते ही नकारात्मकुर्जा बहुत जादा फैल जाती है बातर बरन में जिसके कारण गरहन के समय निकलने वाली दूसित किर्णों का काफी बुरा परभाव पड़ता है गर्ण में पल रहे सिसू पर इसलिए गर्वती महिला को चाहिए कि वो घर के भीतर ही रहे गरहन के किर्णों के संपर्क में आने से बचे घर के भीतर ही ऐसी कपड़े पहने जिससे की गर्वती महिला के सरीर पर गरहन की किर्णे गलती से भी ना पढ़ सके साथ ही ग्रहन काल के दौरान घर के परदे एवं खिड़कियां लगा कर रखें जिससे ग्रहन की किरने घर में परवेश ना कर सके साथ ही ग्रहन काल के दौरान गर्वती महिला को चाहिए कि वो खाना ना तो खाए और ना ही बनाए ग्रहन काल के दौरान गर्वती महिला को किसी भी प्रकार के फूल पत्ती एवं लकडियां आदी तोड़ने से बचना चाहिए उन्हें ग्रहन काल के दौरान किसी भी चीज को काटना और सिलने से बचना चाहिए क्योंकि अगर वे सबसावधानिया नहीं करती हैं तो गर्ब में पल रहे सीसू पर बुरा प्रभाव पड़ता है एवं जन्म लेने के बाद सीसू के अंगों पर जलने एवं कटने की निसान और ग्रहन के अन प्रभाव भी पड़ते हैं इसलिए ग्रहन के दोरान उनको घर से बाहर ना निकलना चाहिए घर की अंदर बहन रहने के अलावा उन्हें ग्रहन काल के दोरान पैरों को मोड कर नहीं बैठना चाहिए साथ ही गर्वती महिला को यह भी करना चाहिए कि अगर उन्होंने ग्रहन से पहले खाना बना लिया है तो सुतक लगने से पहले वो सारे खाने में तुलसी के पत्ते डाल दे ऐसा करने से आपका खाना दोसित नहीं होता क्योंकि ग्रहन इतना लंबा है तो इतनी देर भूखी रहना उचित नहीं होगा ग्रहन के दौरान कोशिस करे कि वो अनली लिक्विड ही ले क्योंकि इसमें पाचन की समस्या हो सकती है चुकि यह ग्रहन लंबे समय तक रहने वाला है इसलिए गर्वती महिलाएं इतने देर तक बैठी नहीं रह सकती है उनको अगर सोना हो तो ग्रहन काल का सूतक लगने पर वो अपने सीर से पैर तक एक लंबे धागे को नाप ले और अपने घर की किसी कोने में लटका दे और ग्रहन समाप्त होने पर अपने घर से बाहर कहीं भी डाल दे ऐसा करने पर ग्रहन काल के दोरान सोने से उनके उपर कोई भी दुसित प्रभाव नहीं पड़ेगा ग्रहन के सूतक लगने से पहले अगर महिलाएं गंगाजल पी लेती है तो यह उनके लिए और भी ज्यादा फायदेमंद होता है इसके अलावा गर्वती महिला को चाहिए कि ग्रहन के सबाप्ती के बाद पानी में गंगाजल मिला कर असनान करे ऐसा करने से वो पूरी तरह सुध हो जाएगी और उनके उपर से हर प्रकार के दूसित प्रभाव हड़ जाएंगे और कुछ दान अवस्थ करे क्योंकि दान करने से आया हुआ संकर ठल जाता है इसकी अलाबा ग्रहन के दौरान प्रिगनिंट लेडी को तनाव में नहीं राना चाहिए क्रोध नहीं करना चाहिए किसी छोटे बच्चे पर हाथ नहीं उठाना चाहिए ध्यान रखे कि ग्रहन काल के समय ना तो तेलमालिस करे और ना ही कंगी करे ग्रहन एवं सूतक लगने से पहले अपने पेट पर गेरू व तुलसी का लेप लगा ले या चंदन का लेप भी लगा सकते हैं ग्रहन काल के दौरान अपने घर में बैठे बैठे मंत्रों का जाब करते रहे साथी मुख में तुलसी का पत्ता रखे रहना चाहिए साथी एक नारियल भी अपने पास ग्रहन के दौरान रखना ना भूले ग्रहन समापती पर नारियल को जल परवह कर दे ऐसा करने से नकारात्मक सक्तियों का परभाव कम हो जाता है अब चलिए जान लेते हैं ग्रहन लगने का समय क्या होगा सूतक का समय क्या होगा और ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा तो दोस्तों भारतिय समय अनुसार यह ग्रहन दस बच के 14 मिनट सुबह में सुरू होगी और ग्रहन की समापती एक बच के 49 मिनट पे होगा इसका सूतक काल ग्रहन लगने से 12 घंटे पहले लग जाएगा 20 जून की रातरी में 10 बच के 14 मिनट पे सुतक काल सुरू हो जाएगा जो ग्रहन की समापती के साथ समापत होगा चुकि यह ग्रहन भारत में दिखाई देगा इसलिए सुतक काल एवं ग्रहन के सारे नियम मानने होंगे भारत की अलावा यह ग्रहन भारत नेपाल पाकिस्तान सौधी अरव UAE इथोपिया और कांगो में दिखाई देगा तो दोस्तों आसा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें सेयर करें और घरे लुक हबर चैनल को सब्सक्राइ करें और अगर आपके मन में आप प्रिग्नेंट लेडी हैं और आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकती है मैं उसका अवस्य रिपलाई दोंगी थैंक्स